भाया यहां पर है मेरा TDA 2030 का बोड यहां पर तीनो आइसी एक्चुली ब्रीज बोड में नहीं है यह एक्चुली नॉर्माल जो कॉन्फिकारेशन है उसमें है भाया मैंने पूरा सेटाप यहां पर रेडी कर दिया यह एक बैटरी से चलेगा तो आप लोग इसको कार में इंस किया हुआ है क्या क्या मॉडिफाइब किया यह तो बाद में बताऊंगा तो चलिए एक बार इसको चालू करके गाना सुन लेते हैं इस प्लूट्टूसमो आप प्रेयर्ड अशीज मिक्स यह बेस की वोलियूम तो भाया देखा कितना तगड़ा बेस दे रहा है उनली एक ही बैटरी से 0-12V DC से तो इसके लिए 20-0-12V की कोई जरूरत नहीं है तो यह करने के लिए आपको इतना सारा मोडिफिकेशन करने की जरूरत है इसमें मैंने 10 मोडिफिकेशन बताया उसमें से कूछ है इसको ब्रीज मोड में सेटाप करने के लिए bridge mode इसलिए चाहिए ताकि यहाँ पर only 12 volt available है और यह 12 volt में 24 volt का काम करेगा आगर हम bridge mode कर देते हैं तो यहाँ पर 2 IC को bridge mode में use करेंगे उफा चलाने के लिए और एक single IC को use करेंगे एक speaker चलाने के लिए क्योंकि गाड़ी होता है एक बहुत ही छोटा जगा उसमें stereo उतना अच्छे से effect नहीं खलता है इसलिए हम लोग stereo को बात देंगे एक only mono में speaker चलाएंगे गाना के लिए और 2 IC के मतदद से bridge mode में आपका वूफार चलेगा तो इसमें तागड़ा bass आएगी तो यह 3 modification वूफार के लिए इसको हम लोग bridge mode में convert करेंगे तो यहापर मैंने power दिया यहापर DC सप्लाई से 12V का पावर दिया है तो 12V इसका यहापर plus minus 12 जो AC line है यहापर दे दिया तो bridge rectifier के थ्रूज आके यह 12V DC बनेगी और इन दोनों capacitor में 6V 6V भर देगी और bridge में जो 0 है वो एक floating ground जैसा रहेगी इस ground का कोई तकत नहीं रहेगी लेकिन यह लगवख maintain कर लेगा 6V by 6V दोनों में हम लोग पीछे आएंगे यहापर एक audio input होसा है यह input कहा गया है देखिए इस वाली point में गया है जो की इस side की इस IC का जो input है उसमें गया है तो यह जो connection point है यह यहापर जो बीच वाली pin है इस से जुड़ी है जो 5 bin का connector है तो इन में ही हम लोग input तो देते है तो खेर बैसी के लिए मैं यहापर एक side का input दिया हूँ एक channel का क्योंकि हम लोग एक channel का ही speaker इसमें पचाएंगे और बाकी जो दो IC है इन दोनों में हम लोग bridge mode करके साब woofer चलाएंगे तो बाकी एक जो input है वो हम लोग नहीं देंगे only left यह फर only right को देंगे उसके बाद यहापर जो यह बला IC है यह अभी खाली है इसका कोई output नहीं है तो इससे हम लोग bridge mode करेंगे और इस side का जो IC है इसका output से woofer चलता था यहापर woofer के लिए point दिया हुआ हुआ है तो इसमें जो low pass output यह निकलता है यहाँ से बेस निकलता है तो मैंने output को देखने के लिए यहापर एक device यूज़ करूँगा इसका नाम है oscilloscope तो यह signal दिखाता है और एक signal generator यूज़ करूँगा तो यह है एक function generator जिसको signal generator भी कहा जाता है यह एक audio signal generate करेगी यहापर 115 hertz दिया है तो इसका output यहाँ पर आ रहा है तो यह है यह base filter वाली जो IC है इसका output बाकी जो output खाली है इसका तार यह है इस तार को मैं आगर लगा हूँ यहापर किसी भी IC में तो यह वाला output जो इस side की IC जिसमें हम लोग speaker चलाने वाले है इससे connect करता हूँ तो यह उपर में एक और output आ ज मैं इसको लगाता हूँ तो भी देखिए कॉम amplitude का sine wave यहापर दिख रहा है तो आगर हम लोग इस gear को बढ़ा देते है तो इस gear को बढ़ा के यहापर लगा के देखते है तो देखिए यहापर एक signal हमें देखने को मिल रहा है तो यह कहीं से signal leak होके इस channel में आ रहा है जो इस IC का signal है वो कहीं से leak होके इस IC में output हो रहा है तो वो leak कहां पर हो रहा है वो देखने के लिए मैं यहापर board को इस तरह भुमा लेता हूँ अब देखिए यहापर दो register है 10K 10K यह क्या काम कर रहा है यह basically जो base filter की IC है यहापर जो 488 वन IC लगा हुआ है इसमें mono audio बना के दे रही ह तो mono audio कैसे बन रही है यहापर देखिए जो diagram है यहापर यह दोनों point है यह दोनों register है 18K मैंने 10K बोल दिया sorry तो वो यहापर meet करके यह IC में जाती है 4560 की तो यहापर अगर एक में हम लोग input देते है तो यह थोड़ा थोड़ा leak होती है इस तरफ से देखिए C3 में आगर हम जाके वो इस तरफ वापस आ जाता है signal फिर जाके इस IC में थोड़ा थोड़ा output create करता है हमें इस IC को पूरा पूरी free करना है तभी जाके इसको हम लोग bridge mode के लिए use कर पाएंगे तो हमें इसको free करने के लिए यहापर एक register को disconnect करना है जिसमें हम लोग input नहीं दे रहे है तो इसलिए एक register यहापर खोल देंगे जो की इस तरफ के IC के साथ लगा हुआ था यहापर evil register को मैंने खोल दिया आप देखते है कि वहापर signal आ रहा है की नहीं यह IC पूरा पूरी blank output करना चाहिए आप देखिए दोस्तों इसका output में कोई भी output नहीं है इसको मैं बढ़ाता हूँ तो भी यहापर only ground ही आ रहा है कोई भी output यहापर नहीं आ रहा है तो यही condition हमें चाहिए उसके बाद हम लोग अगर इसको bridge mode करना चाहते है तो हमें एक बार data seat देखना पड़ेगा data seat में क्या है देखिए यहापर यह है battery से चलाने के लिए जीरो बारों के लिए circuit जहाँ पर output में एक capacitor है यह है bridge mode के लिए circuit भाया यह वाला जो circuit है यह TDA 2030 का normal circuit ही है जो की हमारा इस वाली board में बना हुआ है जो की इस वाली circuit है लेकिन यहापर difference बस इतना है bridge mode करने के लिए य यह जो IC1 का output है इस output से एक feedback लेके एक 22K register से यहापर जो IC2 है उसका दो नंबर पीन में इस network में कही पर input किया गया है मतलब कि इसका signal को इसका दो नंबर पीन में inject किया गया है पिछले वीडियो में मैंने इस वाली diagram को समझाया था एकदम detail से तो आप लोग उस वीडियो को देख लेंगे तो ज़्यादा आसानी होगा दोस्तो इस IC में दो पीन रहता है input के जो TDA23 IC है पीन नंबर 1 और 2 पीन नंबर 1 है non-inverting input, पीन नंबर 2 है inverting input तो यहापर जो पीन नंबर 1 है यह non-inverting input मतलब यहापर अगर signal high होता है तो output का signal भी बढ़ने लगेगा और जो पीन नंबर 2 यह भी एक input है लेकिन यहापर सिस्टेम अलग है उल्टा है यहापर अगर voltage rise करता है मतलब बढ़ता है यहापर voltage घटेगा फॉल करेगा तो यही होता है जो inverting input उसका खासियत तो यहापर क्या किया गया है इसका जो bridge mode की जो example circuit है एक तो इसका non-inverting input से input लिया गया है audio का तो यह जो है सही signal पैदा करती है जो इसमें voltage बढ़ता है इसमें भी बढ़ता है लेकिन bridge mode में एक speaker को चलाने के लिए एक IC में voltage कम होना चाहिए एक IC में बढ़ना चाहिए तभी यह speaker चलेगा अगर दोनों IC में voltage बढ़ता है तो voltage के अंदर कोई difference नहीं मिल voltage 0 होगा तो यह पर यह speaker बजने के लिए एक में minus 12V देना होगा और एक में plus 12V देना होगा तभी जाके इसमें 24V की gap मिलेगा और उसमें speaker बहुत ज्यादा amplitude से भाइबरेट करेगी तो इसलिए जो IC1 का output है यह अगर बढ़ता है IC2 का output कम होना चाहिए मतलब उल्टा होना चा इनफर्टिंग वाली input में दे दिया गया है जो इनफर्टिंग वाली input pin 2 है यहापर minus लिक के मैंने दिखाया था तो इसमें आगर input हो जाएगा तो इस point का voltage आगर rise करता है तो इस pin 2 का voltage भी rise करेगा मतलब बढ़ेगा तब जाके इसका इस point का voltage कम होता जाएगा और बाकी इस इसका जो non-inverting input था इसमें system वही same रहाएगा जैसे कि यहापर भी था देखिए बस यहापर जो input capacitor और input वाला part है वो खोल दिया गया है तो हम लोग इस board में नहीं खोलेंगे बस input नहीं देंगे तो ही चलेगा तो यहापर कोई modification की ज़रुरत नहीं है just यहापर जो इसका output ह उससे एक feedback बनाके हमें इसका input में देना पड़ेगा लेकिन दोस्तों यहापर एक problem यह है कि इस diagram में देखिए जो इसका pin two में जो capacitor था वो उपर में था और register निचे में था लेकिन हमारा जो भी diagram है यहापर देखिए जो register है वो उपर में है capacitor निचे में तो आगर इस point में हम लोग input inject करेंगे तो यहापर उल्टा हो जाएगा यह capacitor के थ्रू नहीं जाएगे register के थ्रू जाएगी लेकिन यहापर capacitor के थ्रू देने के लिए बताया गया है क्योंकि यहापर आगर कोई भी DC हो जाती है जैसे कि एक IC आपका खराब हो गया यह DC निकल रहा है तो यहापर भ रेजिस्टर का position को बदल के यहापर input दे सकते है यहापर हम लोग एक और capacitor यहापर add करके यहापर directly input दे सकते है तो यह करके हम लोग देखेंगे इस बार तो काफी हो गया थियोरी की बात तो चलिए आप हम लोग practical में चलेंगे और हाँ input signal देने के लिए एक चीज में और ध की feedback में देखिए 22 के लगा हुए हमारा इस डियाग्राम में देख लेते feedback में क्या है यहापर 33 के है जो की best filter का IC है और बाकी जो IC है इसमें 26 के है तो यह लगभग करी भी है ज्यादा कोई difference नहीं है तो यहापर हम लोग 26 के क्या सपास ही लगाएंगे यहापर 33 के क्या सपास इनके बीच कुछ लगाना होगा बहुत ज्यादा difference नहीं होना चाहिए तब क्या होगा दोनों IC output की signal को कोई ज्यादा amplify करेगा कोई कौम amplify करेगा ऐसा करने से तो नहीं चलागा इसलिए यहापर जितना resistance यूज किया गया है उतना ही यूज करेंगे हम दोस्तों यहापर 26 किल 26 के आसपास ही हो जाएगा तो साध हमारा काम बन जाएगा तो ऐसे मैंने दो register को एक साथ connect कर लिया अब देखिए इनका जो value निकलिया वो कितना है 27.4 K तो इससे ही हमारा काम हो जाएगा हम लोग इसको directly नहीं लगाएंगे जैसे कि मैंने बोला एक capacitor से लगाएंगे तो यह पर एक capacitor को भी हम यूज कर लेंगे यह है एक वान माइक्रो फेराड की capacitor यह देखिए 50 वोल्ट वान यूएफ जो बेस फिल्टर वाला IC का output है इससे हम लोग feedback लेंगे और feedback देंगे कहा जिस IC को हम लोग नया modify कर रहे है उफार को वाजाने के लिए उसका जो pin number 2 है उसमें ल 5 यह 4 से output होता है तो यह 1 है यह वाला 2 है तो हम लोग यहाँ पर 2 के connection में लगा देंगे pin 2 का connection यहाँ पर भी है तो यहाँ पर capacitor को connect किया और इस part को connect कर देंगे जो बेस फिल्टर वाली IC है उसका output में तो मैंने इसको pin number 4 में connect कर दिया तो एक बार आच्छे से दिखा देता ह यह देखिए इसका जो बेस फिल्टर IC है इसका output है यह pin number 4 से आ रहा है इससे output तो निकल जा रहा है और इससे ही यह रेजिस्टर और यह capacitor लगा के मैंने यह जो IC है जीस IC को हम modify कर रहे है उफार चलाने के लिए उसका pin number 2 में यह है 1 यह है 2 3 4 5 तो यह pin number 2 में लगा दिया एक में voltage घट रहा है तो दूसरा में बढ़ रहा है देखिए तो यहाँ पर गौर से देखिए एक में हमारा voltage जो है वो निच्चे फॉल किया है दूसरा में देखिए voltage यहाँ पर rise किया है आप देखिए भाया real testing यहाँ पर मैंने एक speaker भी लगा दिया एक woofer लगा दिया 4 ohm क एक्चुले data sheet बोलता है कि यहाँ पर 8 ohm का लगाओ क्योंकि यहाँ पर bridge bond में voltage जो है effective voltage जो डबल हो जाती है एक में voltage high देता है एक में low देता है तो difference जो है double हो जाती है इसलिए 8 ohm की load लगाने को बोला जाता है लेकिन क्योंकि मैंने यहाँ पर 24 volt के जागा only 12 volt यानि 606 में मैं चला रहा हूं इसलिए 4 ohm की load सही है इसके लिए तो चलिए अभी यहाँ पर input को on करते हैं और देखते हैं कैसा sound यहाँ पर आ रहा है तो देखिए अभी यहाँ पर अब यह current आनने लगा जब मैं यहाँ पर sound दे रहा हूं तो इस speaker का परदा देखिए और खास बात यहाँ पर यह है कि जो load दिया उसके बाद भी यहाँ पर जो है इन दोनों जो signal है इनके बीच shift नहीं हुआ क्योंकि यह shift होना भी नहीं चाहिए लेकिन मैंने आपको दिखा जनना रहे तो यहाँ पर अगर इन दोनों signal को add कर दिया जाए तो कैसा दिखाता है signal तो यहाँ पर देखिए अगर मैं divide कर दता हूं signals को तो यह कॉम amplitude वाली signals दिखाता है और जो effective signal बन रहा है वो है यहाँ पर add कर देने से बनता है यह देखिए amplitude ज्यादा मिल रहा है speaker को जै तो मैंने connect ही नहीं किया यह floating है तो यहाँ पर इस तरह से आप लोग जो है गाड़ी के अंदर speakers वाजा सकते हैं कि भाया मैंने पूरा setup यहाँ पर ready कर दिया यह एक battery से चलेगा तो आप लोग इसको car में install कर सकते हैं कर दो कि अंदर कर दिया इस बोड के अंदर तो यह पर पहले तो यह पैताले अठावन का जो support में एक register खोलना पड़ेगा वह तो मैंने आपको पता है पहले ही कि यह जो आठरा के रेजिस्टेंस था जो कि मोनो बना रहा था पैताले अठावन के लिए उसमें से एक को खोलना पड़ेगा ताकि back ना आजे audio उसके बाद LR उसमें से किसी एक को को यूज कर सकते या फिर दोनों को combine करके जो side वाली IC है जिससे आप लोग speaker चलाना चाहते है उसमें देना होगा उसके बाद जो जीस register को हमने खोला है उसके पास वाली register से यह पैताले अठावन में मिल जाता है और उसके बाद वो बूफर चलाने के लिए signal पैदा कर लेता है तो only इस IC में आपको input देना है LR combine करके या फिर only एक को use करके combine कैसे करना है दो 1K या फिर दो 10K रेजिस्टर लेके एक साथ मिला के उसका output को लेना है और third modification यहापर ICA की pin 4 से ICB की pin 2 में 25K plus 1µाइक्रोफर लगाया जो कि यहापर पहला वाला IC को मैं ICA बोला और दूसरा वाला IC ICB है तो इसका pin 4 से यह वाला register और यह capacitor का combination जा रहा है तो ही यह bridge mode success हो रहा है यह तो आपको पता ही है उसके बाद दोस्तों जो speaker में चला रहा हूं यह speaker को हम लोग directly जैसे 20-30 board में connect होता है pin 4 और ground के बीच ऐसे नहीं कर सकते है क्योंकि इस set में जो floating ground है उसमें तो हम यह जो middle का है तो यह floating ground में हमें कुछ भी connect नहीं करना तो ही बैतर होगा जितना कम connection कर सके उतना करना हो ताकि इससे कोई current ना कीचे तो यह ground जो है यह बिगड़ जाएगी इसलिए हम लोग disconnect all minus from floating ground सारे जो devices है उनका minus को floating ground से disconnect कर देंगे जैसे कि कोई speaker हो कुछ भी हो वुफार का minus तो यहापर दो IC का output में pin 4 to pin 4 IC A और B का pin 4 में लगेगा तो यहापर तो ground की कोई roll नहीं है वुफार चलाने के लिए ground का roll only इस speaker को चलाने के लिए होता है तो यहापर ground को मैंने इस speaker का ground को जो minus 12V उसमें लगा दिये जहापर यह battery का minus गया हुआ है यह minus 12V इस capacitor क का minus में है ओके यहापर power line में दो capacity जो है वो बड़े बड़े capacity series में रहते है उसका middle point होता है zero वाली line और जो minus 12V एक का यह pin जाके एक hundred sorry thousand microfarad की capacitor के अंदर से यह output आ रहा है वो speaker को चला रहा है क्योंकि direct अगर हम लोग connect कर देंगे तो यहापर DC आएगी क्योंकि यह जो output है यह जब no signal है तो यह 0V यानि 606 का 0V उसमें रहेगा लेकिन हम लोग यहापर minus 6 में इसका एक point को लगा तो इसलिए यहा output DC filter करने के लिए एक capacitor को एड़ किया जो कि इसका data sheet में भी है जो battery line में चलाने बली होती है 0V में उसमें capacitor लगता है यह जो thousand microfarad इस speaker के साथ लगाना है यह बता दिया और जो song speaker है मतलब इसको मैं song speaker बोलना क्योंकि इसमें गना लगेगा भजेगा इसका जो minus है वो battery का minus यहन connection कैसे करेंगे 7805 जो आइसी है वो चाहिए इस Bluetooth बोड को पावर देने के लिए इस बोड को हम पहले क्या करते थे इसका minus को common ground यानि 0 में लगाते थे और जो plus है उसको 805 का output से लगाते थे अब हम क्या करेंगे 805 को कैसे connect करेंगे उसका 12 volt है वो plus 12 volt point में ही रहेगा जैसे प connect all minus from ground common ground and use minus 12 volt तो यहाँ पर 12 minus 12 volt point से 805 लग जाएगे वो मैंने कैसे किया यहाँ पर यह देखी यह है minus 12 volt point यह गया यह पर ground ओके और जो plus 12 volt point वो दूसरा कपासिटर का इस वाले point से आ रहे है वो इस तरह बाके इस point में आया है और यह plus 12 volt input दे रहा इसको तो इस से plus 5 volt निक positive वो इस board में और इसका negative है यह red तार sorry color को डूल्टा हो गया और यह minus 12 volt point में है पहले हम क्या करते थे इस board का minus को connect करते थे common ground यानि zero में लेकिन वो आप floating बन गया है उसमें हम लोग load नहीं दे सकते है इसलिए इसको हम लोग लगाया battery का minus में ओके यह वाला minus point यानि minus वारो point म है तो ऐसा इसमें भी लिख दिया उसके बाद MP3 board का जो माहिना से यह यह देखिए यह सेम बात यहाँ पर लिखा हुआ है और जो art number की modification है यह MP3 का जो agnd point है यानि जो output यहां से audio निकलता है यहाँ पर agnd point होता है और LR होता है तो LR को हम लोग combine कर सकते है उसके बाद एक input यहाँ पर इस वाली IC का input यानि P1 के साथ जो input जहां से आ रहा है वहाँ पर दे सकते है जो कि पहले बोला की LR को combine करके देना है और इसका जो agnd मतलब जो minus point है output का इसको हम लोग पहले लगाते थे floating ground में लेकिन आप मैं लगाऊंगा इसको minus 12 volt point में और इसी में दिक्कत सुर यह एक मैंने यह जो लालतार में इसका audio output जा रही है यहासे तो इसको मैंने एक 104 capacitor के अंदर से भेजा है ताकि यहाँ पर DC बैक ना आजए और यहाँ पर एक 10K की protection के लिए register भी लगा हुए उसके बाद ही input यहाँ पर घुसा है तो इस बात का ध्यान रखिए जो यहाँ पर अगर किसी capacitor में ज्यादा किसी capacitor से ज्यादा charge के खर्चा हुआ है तो इस capacitor का charge कम हो जाएगा और बाद में वह refill नहीं होगा तो इसलिए balance maintain करने के लिए दोनों capacitor के साथ parallel में 1K का register लगा देखिए यह इस capacitor के साथ parallel में है और एक दूसरा power capacitor यहाँ पर दिख रहा है और इसके स साथ भी देखिए parallel में 1K की register लगा हुआ है तो इससे क्या होगा जो यह पर power की system है यह पर parallel हम लोग 1K और इसके साथ भी 1K लगा देंगे तो अगर एक capacitor किसी तरह से ज्यादा discharge हो जाता है तो यह 2K से यह balance हो जाएगी तो उसी से आपका जो floating ground है वो 6V में रहेगी माइनस सवारों के comparison मतलब यह बीच में रहेगी तो भाया वीडियो तो काफी लंबा हो गया लेकिन इसमें काफी ज्यादा ग्यान भी मैंने आपको दिया कि यहाँ पर bridge mode कैसे करना है उसके लिए यह कुछ modifications और जो battery mode car battery mode इसके लिए इतना सारा modification आपको करने की जड़रत है फिर भी कभी किसी तरह से short बगरा हो जाए या भर speaker में DC आ जाए ताकि speaker खराब ना हो जाए इसलिए एक fuse install करना हमेशा जोरी होता है तो भाई यह वीडियो इतना ही thank you for watching आरे वीडियो पसंद आया तो like किजिए हमारे चैनल का और भी वीडियो देखिए सच्छा ग्यान पाने के लि दोस्तो thank you for watching मिलेंगे next वीडियो में